Hello guys, this is Kunal. Welcome back to my channel Codewithkunal404. So guys, इस video में हम पढ़ेंगे jquery sibling क्या होती है, ठीक है। उसके कुछ मेथड्स को हम ट्राई करके देखेंगे। इससे पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, videos को लाइक करना ना भूलें। तो चलते हैं गाइस हम jquery sibling पे, जिससे पहले हमने पढ़े थे गाइस jquery descendant, जिसमें हमने सारे जितने भी child एलिमेंट को एक्सेस करना सीखा था, और इससे पहले हमने पेरेंट्स एलिमेंट को एक्सेस करना सीखा था। अब हम सीखेंगे guys sibling method. Sibling method क्या है गाइस, जो सेम parent के जो जितने भी child होते हैं, सेम parent के जितने भी चाइल्ड्स होते हैं उन्हें हम सिबलिंग चाइल्ड्स बोलते हैं या सिबलिंग बोलते हैं, ठीक है, उन्हें ही हम सिबलिंग बोलते हैं। अब उन, उन्हें हमें एक्सेस करना है तो हम इन मेथड्स का यूज करते हैं। तो इन मेथड्स को यूज करके देखते हैं गाइस ये किस तरह से वर्क करते हैं, लाइव देखते हैं गाइस। तो चलते हैं, इसे कॉपी करते हैं और अपने नेक्स्ट वीएस कोड पे चलते हैं। तो गाइस ये है हमारा वीएस कोड और हम आ चुके हैं अपने इस पे। तो गाइस हम देखते हैं इसे पहले रन करा के, हम मैंने पहले से ही कोई स्ट्रक्चर बनाया हुआ है जिससे कि आपको ईजिली समझ में आए कि ये मेथड्स किस तरह से काम कर रहे हैं। तो ये मैंने कुछ स्ट्रक्चर यहाँ बनाया हुआ है गाइस, तो आपको इसके थ्रू मैं समझाऊँगा कि किस तरह से मेथड्स वर्क करते हैं। सबसे पहले हम सिबलिंग मेथड को देखते हैं। सिंपली यहाँ पे हम, आपको ये तो पता ही होगा कि सबसे पहले लाइब्रेरी अटैच करनी होती है jquery की, देन उसके बाद jquery का जो सिंपल सिंटैक्स है वो लिखना होता है, देन उसके अंदर हम अपना स्टेटमेंट दे सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम सिबलिंग को देखते हैं, siblings मेथड्स क्या वर्क करती है। अगर हम चाहते हैं स्पैन टैग का जितने भी सिबलिंग है, सिबलिंग child है, जितने भी child है मतलब सेम parent के जो child है उन्हें एक्सेस करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो स्पैन टैग हमारा यहाँ पे है, ठीक है। अब हम चाहते हैं स्पैन टैग के जितने भी सिबलिंग में आ रहे हैं, ठीक है, वो कौन-कौन से child है उन्हें एक्सेस करना चाहते हैं। तो सिंपली गाइस यहाँ siblings मेथड्स का हम यूज करेंगे और डॉट सी एस एस इसलिए लगाएँगे ताकि हमें इजीली विजिबल हो ब्राउजर पे कि कौन-कौन उसके सिबलिंग child है, कौन-कौन सिबलिंग child में आ रहे हैं, ठीक है। तो सिंपली हम गाइस यहाँ पे 2 पिक्सल सॉलिड ब्लू दे देंगे ताकि आपको भी, या 5 पिक्सल ब्लू दे देंगे कुछ इस तरह से गाइस। अब हम इसे रन करा के देखेंगे, आप देख सकते हो गाइस स्पैन टैग को छोड़कर, क्योंकि हमने कमांड डाली थी स्पैन टैग के रिलेटेड जितने भी child हैं, ठीक है, तो वो चीज़ सब एक्सेस होके आ चुके हैं गाइस, उनके बॉर्डर ब्लू हो चुके हैं। तो ये था हमारा siblings मेथड। और देन हम नेक्स्ट मेथड पे चलते हैं, इसे कर लेते हैं कॉपी और इसे कर देते हैं कमेंट में। और नेक्स्ट मेथड है हमारा गाइस जो कि है, तो next से ही समझ में आ रहा होगा गाइस, next का मतलब है स्पैन टैग का जो next एलिमेंट है हम उसे एक्सेस करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ मैं चाहता हूँ कि स्पैन टैग का जो next एलिमेंट है उसे ही मैं एक्सेस करना चाहता हूँ। तो गाइस यहाँ पे हम लगाएंगे सिंपली next और then इसे कर देंगे सेव एज और रिलोड कर देंगे। तो गाइस आप देख सकते हो जो स्पैन टैग का जो next एलिमेंट है वो हमारा एक्सेस होके आ चुका है, जिसका बॉर्डर हमने ब्लू कर दिया था। तो अब जो next मेथड है हमारा वो है nextAll. तो गाइस nextAll से भी आपको समझ में आ गया होगा कि जो nextAll है, यहाँ हम nextAll मेथड का यूज करेंगे कुछ इस तरह से। और nextAll हम चाहते हैं कि स्पैन टैग के जितने भी बाद के एलिमेंट्स हैं, जिन्हें हम सिबलिंग एलिमेंट्स बोलते हैं, जितने भी बाद के एलिमेंट्स हैं स्पैन टैग के वो एक्सेस होके आ जाए। तो आप यहाँ रिलोड करके आपको दिखाता हूँ, आप देख सकते हो गाइस स्पैन टैग के जितने भी next वाले एलिमेंट हैं, जितने भी, वो सब एक्सेस होके आ चुके हैं, उनका जो बॉर्डर है वो ब्लू हो चुका है। तो ये हुआ है गाइस nextAll मेथड की वजह से। तो ये था हमारे nextAll मेथड का वर्क। और हम next मेथड पे चलते हैं जिसका नाम है nextUntil. हम इसे यहाँ पेस्ट कर लेते हैं और यहाँ लिख देते हैं गाइस nextUntil. तो nextUntil का क्या मतलब है गाइस, इसमें कुछ कंडीशन आपको देनी पड़ेगी। अब मैं चाहता हूँ कि जो स्पैन टैग है और हमारा नीचे है पी टैग, ठीक है, ये दो child टैग है। मैं चाहता हूं कि इनके बीच के जो एलिमेंट है, जो child एलिमेंट है, उन्हें एक्सेस करना चाहता हूं। तो सिंपली मैं nextUntil मेथड का यूज करूंगा और यहाँ पे एक कंडीशन दे दूंगा कि nextUntil P tag, span tag और पी टैग के बीच के जितने भी child एलिमेंट है वो एक्सेस होके आ जाए। तो यहाँ से हम कर लेते हैं रिलोड। आप देख सकते हो गाइज स्पैन टैग और पी टैग के जितने भी बीच के एलिमेंट है उनका जो बॉर्डर है वो ब्लू हो चुका है। तो ये थी गाइज वर्किंग हमारी nextUntil मेथड की। तो अब next मेथड, जो हमारा अगला जो मेथड आएगा इसे हम कर लेते हैं पहले कमेंट में। जो अगला मेथड है हमारा वो है गाइज प्रीवियस। जैसा कि next से आप समझ गए थे, इसी तरह से आप प्रीवियस से ही समझ गए होंगे कि प्रीवियस मेथड का क्या फंक्शन होगा। सिंपली प्रीवियस मेथड क्या करता है, जितने भी अगर मैंने पार्टिकुलर एक एलिमेंट सेलेक्ट किया है स्पैन टैग, उससे जित, उसका जो प्रीवियस एलिमेंट है, अभी आप next एलिमेंट को एक्सेस कर रहे थे, उससे जो प्रीवियस एलिमेंट है वो एक्सेस करके देगा। गाइज हम इसे कर लेते हैं रिलोड। आप देख सकते हो गाइज स्पैन टैग का जो प्रीवियस एलिमेंट है वो एक्सेस होके आ चुका है। तो ये था गाइस प्रीवियस मेथड का यूज करके पी आर ई वी। तो अब हम देखते हैं गाइस उससे next, इसे कर लेते हैं कॉपी और प्रीवियस ऑल मेथड को यूज करके देखते हैं गाइस ये कैसे वर्क करता है। तो प्रीवियस ऑल का क्या मतलब है गाइस, आपको प्रीवियस ऑल से ही समझ में आ गया होगा कि स्पैन टैग के जितने भी प्रीवियस एलिमेंट है, child एलिमेंट है सिबलिंग में, ठीक है, वो एक्सेस होके आ जाए। तो यहाँ मैं कर लेता हूँ रिलोड, सेव एज मैंने कर लिया है। तो ये आप देख सकते हो गाइज, उससे पहले सिर्फ पी टैग एक्सेस होकर आ रहा था क्योंकि हमने प्रीवियस मेथड यूज करा था, लेकिन अब हमने प्रीवियस ऑल मेथड यूज करा है तो सारे एलिमेंट जो प्रीवियस है स्पैन टैग के वो एक्सेस होकर आ रहे हैं। तो ये थी guys working previous all method की। अब हम नेक्स्ट मेथड पे चलते हैं जिसका नाम है प्रीवियस अंटिल। जिस तरह से गाइज nextUntil था उसी तरह से प्रीवियस अंटिल है। यहाँ भी आपको कंडीशन देनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम लिख देते हैं अंटिल, और यहाँ हम दे देते हैं कंडीशन कि हम प्रीवियस के एस टू टैग है हमारा गाइस, ये जो हमने यूज करा है ऊपर एस टू स्पैन टैग और S two tag elements, child elements के बीच बीच के प्रीवियस एलिमेंट्स को हम एक्सेस करना चाहते हैं। तो गाइस सिंपली आप यहाँ लिख दोगे एस टू और देन इसे कर दोगे रिलोड। सिंपली ये यहाँ दे देता हूँ मैं एच फोर, मैंने एच फोर यूज किया है सॉरी। तो यहाँ मैं दे देता हूँ रिलोड और देन आप गाइस देख सकते हो स्पैन टैग और एच फोर टैग के जितने भी बीच के जो प्रीवियस एलिमेंट child एलिमेंट है वो एक्सेस होके आ चुके हैं। किसके थ्रू? प्रीवियस अंटिल मेथड के थ्रू। आई होप गाइस ये सारे मेथड आपको समझ में आए होंगे। सो videos को लाइक जरूर करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thanks for watching.